अन्य महानुभाव और तेलंगणा के मेरे भाई और बहनों हाल ही में तेलंगणा ने अपनी स्थापना के नव वर्ष फूरे किये हैं तेलंगणा राज भले ही नया हो लेकिन भारत के इतिहास में तेलंगणा का कॉंटिबिशन यहां के लोगों का योगदान हमेशा बहुत बढ़ा रहा है तेलुकू लोगों के सामर्थ ने हमेशा भारत के सामर्थ को बढ़ाया है इसलिए आज जब भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी एकोनोमिक पावर बना है तो उसमें भी तेलंगणा के लोगों के बड़ी भूमिका है और ऐसे में आज जब पुरी दुनिया भारत में इन्वेस्टमेंट के लिए आगे आ रही है विक्सित भारत को लेकर इतना उत्सा है तब तेलंगणा के सामने अवसर ही अवसर है साथियों आज का नया भारत युवा भारत है बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ भारत है 21 वी सदी के इस तीसरे दशक में हमारे पास एक गोल्डन पिरियड आया है हमें इस गोल्डन पिरियड के हर सेकेंड का पूरा इस्तमाल करना है देश का कोई भी कोना तेज विकास की किसी भी संभावना में पीछे नहीं रहना चाहिए इनी संभावनाओं को बल देने के लिए बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने तेलंगना के विकास पर यहां की कनेक्टिविटी पर विशेश ध्यान दिया है इसी कड़ी में आज तेलंगना की कनेक्टिविटी और मैनिफेक्टरिंग से जुड़े छे हजार करोड रुपे के प्रोजेक्स का सलान्यास किया गया है इन सभी प्रोजेक्स के लिए बैतलेंगना की जनता को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ साथियों नए लक्ष हो तो नए रास्ते भी बनाने पड़ते हैं भारत का तेजविकास पुराने इंफ्रास्तक्तर के बल पर संभव नहीं था आने जाने में अगर जाना टाइम बेस्ट होगा लॉजिस्टिक्स अगर महिंगा होगा तो बिजनेस को भी नुकसान होता है और लोगों को भी परिशानी होती है इसलिए ही हमारी सरकार पहले से कहीं अधीक स्पीड और स्केल पर काम कर रही है आज हर प्रकार के इंफ्रासेक्टर के लिए पहले से कई गुणा तेजी से काम हो रहा है आज पूरे देश में हाइवे, एक्स्प्रेस वे, इकोनोमिक कोरिडोर, इंडुस्टियल कोरिडोर एक जान बीचा रहा है तू लेंग के हाइवे, फोर लेंग में और फोर लेंग के हाइवे, सिक्स लेंग में बदले जा रहा है नव साल पहले जहां तेलंगणा का नेश्टलन हाइवे नेटवर्क डाई हजार किलोमेटर का था आज ये बढ़कर पाँच हजार किलोमेटर हो चुका है आज तेलंगणा में पच्ची सो किलोमेटर की नेश्टलन हाइवे परियोजना है निर्मान के अलग-अलग फेशिस में है भारत माला परियोजना के तहट जो दरजनों कोरिडोर्स देश में बन रहे हैं उनमें से अनेक तेलंगणा से होकर के गुजरते हैं हैदराबाद इंदोर इकोनोमिक कोरिडोर सूरत चिन्नाई इकोनोमिक कोरिडोर हैदराबाद पणजी इकोनोमिक कोरिडोर हैदराबाद विजागापटम इंटर कोरिडोर ऐसे कितने ही उदारण हमारे सामने है एक प्रकार से तेलंगणा आज पडोस के इकोनोमिक सेंटर्स को जोड रहा है आर्थी गतिवितियों का हब बन रहा है साथियों आज नागपूर विजयवाड़ा कोरिडोर के मंचेरियल से वारंगल सेक्षन का भी सिलान्यास हुआ है ये तेलंगणा को महराष्टर और आंदरप्रदेश से आधुनिक कनेक्टिविटी देता है इससे मंचेरियल और वारंगल के बीच की दुरी बहुत कम हो जाएगी और ट्रैफिक जाम के समस्था भी कमी आएगी ये विशेश रुप से उनी एरियास से गुजरता है जहां विकास का भाव था जहां अमारे ट्राइबल कम्यूनिटी के बहन भाई बड़ी संख्या में रहते है ये कोरिडोर मल्टी मोडल कनेक्टिविटी के विजन को भी मजबूती देगा करिम नगर वारंगल सेक्शन के फोर लेन में बदलने से हाइदराबाद वारंगल इंडिस्टिविटी कोरिडोर काकतियां मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क और वारंगल एसी जेड की कनेक्टिविटी भी ससकत होगी साथियों भारत सरकार आज तेलंगणा में जो कनेक्टिविटी बढ़ा रही है उसका लाब तेलंगणा के इंडिस्ट्री को हो रहा है यहां के टूरिजम को हो रहा है तेलंगणा में जो अनेक हरिटीज सेंटर से आस्ता के सान है वहां आना जाना बहुर अधिक सुविदाजनक हो रहा है यहां जो अग्रिकल्चर से जुड़े उद्योग है करिमनगर की ग्रिनाइट इंडस्ट्री है उसे भी भारत सरकार के इन प्रयासों से मदद मिल रही है यानि किसान हो या फिर समिक, स्टूडेंट हो या प्रोफेशनल सभी को इसका लाप हो रहा है इसे युवाओं को उनके घर के पास रोजगार के स्वरोजगार के नए अवसर भी मिल रहे है साथियों युवाओं के लिए रोजगार का एक और बड़ा माध्यम देश में मैनुफेक्टरिंग सेक्टर बन रहा है मेक इन इंडिया अभ्यान बन रहा है हमने देश में मैनुफेक्टरिंग को प्रोजगार करने के लिए PLI योजना शुरू किया है यनि जो ज़्यादा मैनुफेक्टरिंग कर रहा है उसे भारत सरकार ते विशेस मदद मिल रही है इसके तहट 50 से ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट्स यहां तेलंगणा में लगे आप जानते हैं कि भारत ते इस वर्क्स डिफेंस एक्सपोर्ट में नया रिकॉर्ड बनाया है भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट 900 पहले 1000 रुपिय से 1000 करोड से भी कम था आज ये 16,000 करोड रुपिय पार कर चुका है इसका लाब हाइदराबास सीथ भारत डाइनमेक्स लिमिटेड को भी हो रहा है साथियों आज भारती रेल भी मैनुफेक्टरिंग के मामले में नए रिकॉर्ड नए पढ़ाव तै कर रही है इन दिनों मेडीन इंडिया वंदे भारत ट्रेनों की बहुत चर्था है बीते वर्षों में भारती रेल ने हजारों आदुनिक कोच और लोकोमेटिव बनाए है भारती रेल वे के सकाय कल्प में अब काजी पेट भी मेकिन इंडिया के नई उर्जा के साथ जुड़ने जा रहा है अब यहां हर मैने दरजनों वैगन बनेंगे इस एक शेत्र में रोजगार के नए अवसर बनेंगे यहां के हर परिवार को किसे ना किसी रूप में लाब होगा यही तो सबका साथ सबका विकास है विकास के इस मंत्र पर तेलंगना को हमें आगे बढ़ाना है एक बार फिर आप सभी को इस अनेक प्रकतिशिल कायरकमों के लिए आयोजनों के लिए विकास के नई धारा के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ धन्यवाद धन्यवाद सिर्थ Thank you very much